हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे ratio पढ़ रहे हैं और ये ratio का हमारा ये ट्वेल्थ लेसन है। और फ्रेंड्स आज हम लोग यहाँ पे total twelve number of problem discuss करेंगे और उसको भी कोशिश करेंगे कि आपको 35 टू 36 मिनट के अंदर हम लोग 12 नंबर जो प्रॉब्लम होंगे उनको बहुत अच्छे तरीका से कर लें। तो चलिए फ्रेंड्स बिना देर के हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का पहला सवाल। तो फ्रेंड्स आज पे यहाँ पे पहला सवाल ये कह रहा है कि चौबीस सौ रुपया कोई धन है उसको ए बी सी डी में इस प्रकार से बांटना है कि यहाँ पे लिखा रहा है कि एक और धन बाकी के मिले धन का एक बटा थर्ड है, यानी कि ए को जितना मिल रहा है ना तो रिमेनिंग कितना बचा आपका बी सी डी का कितना है वो वन बाई थर्ड है। सिमिलरली बोल रहे हैं बी को बाकी मिले हुआ धन का कितना वन बाई फोर और सी को बाकी के मिले हुए धन का वन बाई फाइव है। तो यहाँ पे देखिए कहना क्या चाह रहा है, यहाँ पे कहना ये चाह रहा है कि A upon B plus C plus D का वैल्यू आपका कितना है आपका वन बाई थ्री है, है ना। इसका अगर हम लोग ऐसे सोचे तो क्या लिखा हुआ है A upon A plus B plus C plus D का वैल्यू आपका कितना हो रहा है one by one plus three, one plus three कितना हो जाएगा वन बाई फोर हो रहा है, यही हो रहा है ना। सिमिलरली देखिए बी अपॉन कितना है A plus C plus D का वैल्यू आपका कितना दिया हुआ आपका वन बाई फोर, यानी कि क्या हो रहा है B upon A plus B plus C plus D का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका one by one plus four, यानी कि वन बाई फाइव, ठीक है। देखिए C upon A plus B plus D का वैल्यू क्वेश्चन में कितना देगा आपका वन बाई फाइव, यानी कि यहाँ से क्या हो जाएगा आपका C upon A plus B plus C plus D equal to कितना हो जाएगा one by one plus five, यानी कि वन बाई सिक्स। अब देखिए यहाँ पे क्या है, एक जगह पे A plus B plus C D plus D equal to कितना है फोर है, यहाँ पे A plus B plus C plus D equal to five है, यहाँ पे A plus B plus C plus D equal to six है। इसका मतलब क्या हो गया फोर फाइव सिक्स का जो एलसीएम होगा उसी को हम लोग A B C A plus B plus C plus D मान सकते हैं। तो चार पाँच और छः का एलसीएम कितना हो जाएगा आपका, चार पाँच और छः का एलसीएम हो जाएगा सिक्सटी, है ना। तो इसको सिक्सटी बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, नीचे भी पंद्रह से गुना कर देंगे, ऊपर से भी आप पंद्रह या कितना आपका फिफ्टीन बाई सिक्सटी हो गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे सिक्सटी इसको बनाना होगा तो क्या करेंगे, नीचे वाले को ऊपर से नीचे ट्वेल्व से मल्टीप्लाई, ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यानी कि ट्वेल्व बाई सिक्सटी हो गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे सिक्सटी बनाना है तो ऊपर नीचे टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कितना हो जाएगा आपका टेन बाई सिक्सटी। एक तरीका तो फ्रेंड्स आपका ये हो गया। दूसरा तरीका हम लोग इसको कैसे सोच सकते हैं, देखिए यहाँ से क्या निकल गया आपका A is equal to fifteen, B is equal to twelve, C is equal to ten, और A plus B plus C plus D कितना हो गया आपका सिक्सटी। इसका मतलब डी is equal to कितना हो जाएगा sixty minus fifteen plus twelve plus ten, यानी कितना हो जाएगा आपका ट्वेंटी थ्री, ठीक है ना। एक तरीका तो हम लोग डी को ऐसे सोच सकते हैं और दूसरा तरीका और कैसे सोच सकते हैं आप देखिए A upon A plus B plus C plus D, है ना, इसका ratio कितना है आपका वन बाई फोर है, है ना। तो सिमिलरली ऐसे लिख सकते हैं B upon A plus B plus C plus D का ratio is to C upon A plus B plus C plus D का ratio कितना है आपका, इसका जो ratio है इजकल टू कितना है आपका one by four is to one by five is to one by six. अब देखिए ये ratio है, तो अगर इन लोग सारे से अगर इसको हटा दे तो हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं आप A is to B is to C का जो ratio हो कितना हो जाएगा one by four is to one by five is to one by six. One by four is to one by five is to one by six का ratio होता था, उसको हम लोग कैसे लिखते थे, इसको, इसको छुपा देते थे, कितना आता था थर्टी इज टू, फिर इसके छोड़ दे तो कितना हो जाएगा twenty four is to twenty, है ना। यानी कि क्या लिख सकते हैं हम लोग A is to B is to C is to कितना हो जाता है आपका पंद्रह इज टू बारह इज टू टेन, है ना। इसको हम लोग A is to B is to C को हम लोग लिख सकते थे पंद्रह इज टू बारह इज टू टेन। अब देखिए इसमें से कोई भी इक्वेशन में एक पुट कर देंगे तो हमारा डी का वैल्यू आ जाएगा। तो देखिए अगर पहला में अगर हम लोग पुट कर देते, ए कितना है आपका पंद्रह बाई बी प्लस सी कितना है आपका बारह प्लस दस बाईस, है ना, प्लस डी इजकल टू कितना हम लोग बोलते हैं तो वन बाई थर्ड, ठीक है। B plus A by B plus C कितना हो जाए आपका बारह दस बाईस plus D equal to one by third. तो यानी कि यहाँ से हम लोग लिखेंगे तो क्या लिखेंगे forty five equal to twenty two plus D, यानी कि डी इजकल टू कितना हो जाएगा हमारा ट्वेंटी थ्री, है ना। तो फ्रेंड्स एक तरीका ये हो गया। तो देखिए डी का वैल्यू ट्वेंटी थ्री आ गया, है ना। तो यहाँ से हम लोग क्या देखते हैं टोटल धन कितना था आपका, एक हम लोग इसको ऐसे भी सोच सकते हैं, लेकिन सबसे बेटर होता है कि हम लोग ऊपर में जैसे सोचा वैसे सोचेंगे तो हमको आसानी होगा। अब देखिए यहाँ से क्या दिखा हुआ आपका A plus B plus C plus D का वैल्यू कितना है टोटल, सिक्सटी यूनिट का वैल्यू आपका कितना है ट्वेंटी फोर हंड्रेड है, यही है ना। तो वन यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, वन यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा छः चौका चौबीस, जीरो से जीरो यानी कि फोर्टी। तो आपसे पूछा जा रहा है किसका वैल्यू, आपसे पूछा जा रहा है डी को कितना धन मिला, तो डी को कितना धन मिल रहा है, डी को आपको ट्वेंटी थ्री यूनिट मिल रहा है, तो twenty three into forty, twenty three into चालीस कितना हो जाएगा नौ सौ बीस, यानी कि नाइन हंड्रेड ट्वेंटी। तो ये हमारा फ्रेंड्स बी ऑप्शन हमारा राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स अब हम लोग दूसरा सवाल देखते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे ये कह रहा है दूसरे सवाल में कि पाँच सौ रुपये को ए बी सी में इस प्रकार से डिवाइड करना है कि ए के हिस्से का दो बटा पाँच से सोलह अधिक, बी के हिस्से का तीन बटा चार से रुपया एक सौ सत्तर सत्तर कम तथा सी के हिस्से का तीन बटा पाँच से रुपया चार कम आपस में इक्वल है, है ना। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन का कंडीशन क्या कर रहा है, पहले तो बोला कि A plus B plus C equal to कितना है आपका फाइव हंड्रेड है, A plus B plus C के बीच में हम लोग को फाइव हंड्रेड बांटना है, ठीक है ना। दूसरा कंडीशन क्या दिया आपका, ऐसे दिया Two by five of A, two by five of A plus sixteen is equal to, और क्या दिया आपका three by four of B minus three by four of B minus seventy is equal to, और क्या दिया आपका three five by five of तीन बटा पाँच ऑफ सी माइनस चार इक्वल है ना। तो इसको हम लोग इक्वल को मान लेते हैं, जनरली हम लोग के मानते हैं ना, लेकिन देखिए इस टाइप का जब भी सवाल आएगा ना तो आपको के नहीं मान करके इस तरीके से हम लोग मानेंगे दो तीन और तीन। देखिए ए का कोएफिशिएंट कितना ऊपर में दो, बी के साथ कितना है तीन है, सी के साथ कितना है दो तीन तीन का एलसीएम कितना हो जाएगा सिक्स। तो यहाँ पे हम लोग जनरली सिक्स के मानेंगे ना। ये जैसे जैसे आप आगे पढ़ते जाएंगे ना तो अपने आप आपको समझ में आने लगेगा कि हम लोग कैसे माने, चाहे पे आपका टाइम एंड वर्क हो, जहाँ पे भी हो। तो देखिए मैथमेटिक्स में तो चार पांच ही चीज़ का तो रोल है, प्लस माइनस मल्टीपल डिवीजन और एलसीएम सबसे ज़्यादा ये रोल प्ले करता है। देखिए तब यहाँ से तो अब हमारा ओपन हो गया है ना, तो यहाँ से अगर हम लोग लिखना चाहें तो इसको इसको अगर हम लोग मिला दें सीधा तो क्या लिखेंगे, two by five A is equal to six K minus sixteen, ये लिखेंगे ना, यानी क्या हो जाएगा आपका A is equal to five by two into six K minus sixteen, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, thirty K minus eighty by two equal to हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ पे फिफ्टीन के माइनस फोर्टी। ए का वैल्यू आपका क्या हो गया यहाँ से फिफ्टीन के माइनस फोर्टी। आप समझ लीजिए, देखिए बी का वैल्यू अगर लिखना होगा तो हम लोग कैसे लिखेंगे, बी को अगर हम लोग लिखना चाहें तो सीधा लिख सकते हैं ना, बी इजकल टू देखिए फोर बाई थ्री हो जाएगा इधर में, इधर कितना हो जाएगा आपका सिक्स के प्लस सेवेंटी, एक साथ में लिख सकते हैं। आप देखिए यहाँ से कितना हो जाएगा चौबीस के बाई थ्री है ना, चौबीस के बाई थ्री कितना हो जाएगा, चौबीस के बाई थ्री कितना हो जाएगा आपका आठ के plus two hundred eighty by three, ये हो गया आपका कितना बी का वैल्यू। अब सी का वैल्यू लिखना होगा तो हम लोग कैसे लिखेंगे, सी का वैल्यू लिखना होगा तो क्या लिखेंगे five by three into six K plus four. अब देखिए छः पच्चीस तीस, तीस के बाई थ्री कितना हो जाएगा आपका टेन के प्लस ट्वेंटी बाई थ्री। तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा आपके पास, जब के इस तरीके से मतलब आपके पास सिर्फ और सिर्फ एक वेरिएबल आ गया ना, एक वेरिएबल आ जाएगा, हमारे पास इक्वेशन भी कितना है आपका एक है। तो देखिए यहाँ से ए बी और सी का वैल्यू यहाँ पे हम लोग पुट कर दें, इसमें पुट कर देंगे ए बी सी का, तो क्या लिखेंगे हम लोग फिफ्टीन के माइनस फोर्टी प्लस eight K plus two hundred eighty by three plus ten K plus twenty by three is equal to कितना हो जाएगा आपका, फाइव हंड्रेड हो रहा है। ठीक है, यहाँ से देखिए पंद्रह आठ तेईस दस तैंतीस के हो जाएगा, थर्टी थ्री के प्लस देखिए two hundred eighty plus twenty कितना हो जाएगा, three hundred by three, three hundred by three को कितना लिख सकते हैं, हंड्रेड लिख सकते हैं, minus forty plus hundred is equal to five hundred. ठीक है, तो ये सब ये कितना हो जाएगा आपका टोटल प्लस सिक्सटी, उधर जाएगा तो माइनस सिक्सटी, यानी कि थर्टी थ्री के is equal to कितना हो जाएगा आपका four hundred forty. Thirty three के is equal to कितना हो गया आपका फोर हंड्रेड फोर्टी, यही हो रहा है ना। थर्टी थ्री के is equal to कितना हो गया आपका फोर हंड्रेड फोर्टी, यानी कि इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, इलेवन फोर जा, यानी कि के का वैल्यू आपका क्या हो गया फोर्टी बाई थ्री। के का वैल्यू आपका कितना हो गया फोर्टी बाई थ्री, के का वैल्यू आपका कितना हो गया आपका फोर्टी बाई थ्री। अब देखिए हम लोग को पूछा जा रहा है बी का वैल्यू, बी का हिस्सा क्या होगा, तो बी is equal to कितना हो रहा है आपका, बी का हिस्सा में अगर देखेंगे तो बी का वैल्यू कितना हो रहा है आपका, बी का वैल्यू आप कुछ ऐसे सोच सकते हैं, बी का वैल्यू आपका कितना हो रहा है, B is equal to eight K plus two hundred eighty by three. देखिए इजकल टू कितना, eight into forty by three plus two hundred eighty by three, यही हो रहा है ना। तो इसको लिखेंगे कितना, आठ चौक कितना हो जाएगा तीन सौ बीस प्लस दो सौ अस्सी, यानी कि क्या हो जाएगा बी is equal to अगर देखें तो क्या हो जाएगा तीन सौ बीस प्लस दो सौ अस्सी बाई तीन, यानी कि छः सौ बाई तीन is equal to two hundred. तो फ्रेंड्स इसका हमारा राइट आंसर कितना हो जाएगा टू हंड्रेड, ऑप्शन डी। तो फ्रेंड्स इस टाइप के सवाल को क्या करते हैं कि जितना भी है उसको हम लोग के मान लेंगे, है ना, लेकिन के ना मान करके यहाँ पे हम लोग क्या मानते हैं, जो भी इसका जो ए बी सी का जो आपका न्यूमरेटर में जो भी कोफिशिएंट है ना उसका एलसीएम ले लेते हैं, तो हमारा रिजल्ट आसान हो जाता है, अदरवाइज आपका और कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। तो इसका एक ही विकल्प होता है, क्योंकि हमारे पास एक ही इक्वेशन है तो हम एक इक्वेशन कितना आसानी से बना सकते हैं, तो ये हमारा राइट अप्रोच होता है। तो फ्रेंड्स देखिए आज का हमारा तीसरा सवाल ये कर रहा है कि चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपया की राशि को ए बी सी डी के बीच में इस प्रकार बांटा जाता है कि ए को अगर एक रुपया मिलता है अज्यूम कीजिए तो बी को अस्सी पैसा मिलता है। सिमिलरली अगर बी को एक रुपया मिलता है तो अज्यूम कीजिए सी को एक रुपया बीस पैसा मिलता है, और सिमिलरली अगर सी को एक रुपया मिलता है तो डी को पचहत्तर पैसे के अनुपात में मिलता है। तो ज्ञात कीजिए कि बी को कितना राशि हिस्से में मिला। तो देखिए बड़ा सिंपल सा सवाल है, यहाँ पे क्या बोल रहा है, ए इज टू बी का जो ratio है, ए इज टू बी का जो ratio है वो कितना का है, सोचिए अगर ए को एक रुपया मिलता है तो बी को कितना मिलता है, अस्सी पैसा, है ना, यानी कि हंड्रेड पैसा मिलता है तो अस्सी पैसा। ratio में क्या होता है, हमेशा उसको एक जाति में लाना है, अगर रुपया है तो उसको हम लोग पैसा में, तो हंड्रेड इज टू एटी को हम लोग क्या लिखेंगे आप लोग, फाइव इज टू फोर। सिमिलरली देखिए बी इज टू सी है आपका, बी को अगर सोचिए कि एक रुपया मिलता है तो सी को कितना मिल रहा है, एक रुपया बीस पैसा, यानी कि सौ is to one hundred twenty, यानी कि कितना हो जाएगा आपका, फाइव इज टू सिक्स हो जाएगा, है ना। देखिए सी को मिल रहा है अगर एक रुपया तो डी को कितना मिल रहा है, पचहत्तर पैसा, यानी कि सौ इज टू सेवेंटी फाइव। अगर इसको देखेंगे तो हम लोग कहते हैं पच्चीस या पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, यानी कि फोर इज टू थ्री, ये हो गया। अब देखिए इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, ए बी सी डी, ये कितना हो जाए आपका, ए इज टू बी कितना आपका, फाइव इज टू फोर, ठीक है ना। बी इज टू सी कितना है आपका, फाइव इज टू सिक्स, है ना। और सी इज टू जी डी कितना है आपका, फोर इज टू, यही है ना। देखिए इसको हम लोग ratio तो क्या करते हैं, इस तरफ जाएगा तो क्या होगा, इसके बगल में कितना आएगा आपका, चार आएगा, ये भी चार आएगा, इसके बगल में ये कितना आएगा आपका, पाँच आएगा। देखिए इसके बगल में है तो कितना आएगा आपका, चार आएगा, ये भी चार, इसके बगल में तो छः। इसको हम लोग आपको बहुत अच्छे तरीका से समझा दिया पहले वाला लेसन में, क्योंकि हम लोग हर चीज़ को बिल्कुल बेसिक से पढ़ा। अब देखिए इसको हम लोग क्या करते हैं, मल्टीप्लाई कर देंगे सारा को तो ratio हो जाएगा, लेकिन देखिए यहाँ पे मल्टीप्लाई क्यों करेंगे, देखिए एक आपका चार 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 कॉमन आपका हर जगह नजर आ रहा है, फोर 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 हो गया, ये फोर है ना। तो देखिए ए का ratio अब कितना हो जाएगा आपका पच्चीस, बी का ratio कितना हो जाएगा आपका बीस, सी का ratio कितना हो जाएगा आपका ट्वेंटी फोर, और डी का ratio कितना हो जाएगा आपका एटीन। तो टोटल कितना हो जाएगा पच्चीस बीस पैंतालीस प्लस चौबीस प्लस अठारह कितना होता है बयालीस, पैंतालीस प्लस बयालीस एट्टी सेवन। अब देखिए फ्रेंड्स एट्टी सेवन यूनिट का वैल्यू कितना दिया हुआ है आपका, एट्टी सेवन यूनिट का वैल्यू आपका कितना दिया हुआ है चौंतीस हज़ार आठ सौ, है ना। इसको अगर कैंसिल करें तो कितना हो जाएगा उनतीस दिया सतासी, तीन तो कितना हो जाएगा वन वन सिक्स डबल जीरो, उनतीस चौके यानी कि फोर डबल जीरो, यानी कि वन यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका फोर हंड्रेड। अब देखिए बी का जो है वो कितना यूनिट है, बी का अनुपात ट्वेंटी यूनिट है, तो ट्वेंटी यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा चार सौ गुना बीस, चार सौ गुना बीस मतलब कि आठ हज़ार, आपका राइट आंसर सी हो जाएगा ना, ट्वेंटी यूनिट यही होगा ना, बीस गुना चार सौ, तो ये आपका ऑप्शन सी होगा। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हम लोग ऐसे सवालों को सोचते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए आज का चौथा सवाल, ये थोड़ा आसान सवाल है ना। यहाँ पे ये कह रहा है कि रुपया तिरपन को ए बी सी में इस प्रकार से बांटा जाए कि ए को बी से सात रुपया अधिक मिलता है और बी को सी से आठ रुपया अधिक मिलता है, तो इनको हिस्सों का अनुपात क्या है। बड़ा सिंपल सा सवाल। देखिए पहले क्या करें, ए को बी से सात रुपया, अगर सोचिए कि अगर हम लोग को बी को अगर हम लोग मान लेते हैं, बी को अगर एक सौ रुपया मिलता है तो देखिए ए को कितना मिलेगा, एक्स प्लस सेवन, यही मिलेगा ना। और दूसरा तीसरा क्या कर रहा है, बी को सी से आठ रुपये अधिक मिलता है, बी को सी से आठ रुपये अधिक मिलता है, यानी कि सी को बी से कितना मिल रहा है, आठ रुपया कम मिल रहा है, यही होगा ना, यानी कि सी को बी से आठ रुपया कम मिलेगा, सी को कितना हो जाएगा आपका एक्स माइनस एट। अब देखिए ए बी सी तीनों को मिलाकर के कितना है आपका फिफ्टी थ्री, यानी कि लिख दीजिए ए का वैल्यू कितना है आपका x plus seven plus x plus x minus eight is equal to कितना है आपका फिफ्टी थ्री, है ना। अब देखिए थ्री एक्स, देखिए सेवन माइनस वन कितना, एट कितना हो जाएगा आपका minus one is equal to fifty three. अब देखिए थ्री एक्स इजकल टू कितना हो जाएगा, ये इस तरफ जाएगा तो फिफ्टी फोर, यानी कि एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा फिफ्टी फोर बाई थ्री, यानी कितना हो जाएगा आपका एटीन। तो आपसे पूछा जा रहा है क्या अनुपात, तो देखिए ये बी को कितना हो जाएगा आपका एटीन, ए को कितना हो जाएगा eighteen plus seven twenty five, C को कितना हो जाएगा आपका टेन, यानी कि A to B to C कितना हो जाएगा twenty five is to eighteen is to ten, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग इसको बहुत आसानी से सोच लेते हैं ना। तो आपका राइट आंसर कितना हो जाएगा आपका बी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स ऐसे सवालों को हम लोग तो फ्रेंड्स देखिए आज का हमारा पांचवा सवाल ये कह रहा है कि कोई भी व्यक्ति है ना जो अपने धन को अपने दो पुत्र, पत्नी और भाई के बीच में बांटता है, ठीक है ना। अब ये बोल रहा है कि पुत्रों को जितना भी धन है उसका आधा धन अपने पुत्रों को दे देता है, और फिर ये बोल रहा है दूसरा, और पुत्रों को देता है इस कंडीशन में कि एक पुत्र को फोर तो दूसरे पुत्र को तीन देता है। अब सिमिलरली ये कह रहा है आपकी पत्नी को जो छोटा पुत्र है जो कम जिसको संपत्ति देता है उसका डबल आप पत्नी को दे देता है, तो जो भाई को देता है वो संपत्ति आपका अठारह हजार रुपये है, तो आदमी के पास टोटल कितना संपत्ति था, तो इसको हम लोग कैसे सोचेंगे। तो देखिए आदमी के पास कितना दो पुत्र हैं, सन वन, सन टू, वाइफ और ब्रदर, है ना, यही है, इसको आपस में दे रहा है। देखिए ये बोल रहा है कि फोर इज टू थ्री में दे रहा है, साथ साथ ये भी बोल रहा है कि आधी संपत्ति है ना वो कि सन को दे रहा है, यानी कि इसका टोटल आधा संपत्ति कितना हो जाएगा आपका, आधा संपत्ति कितना आपका सेवन हो गया, है ना। अब देखिए वाइफ को बोला कि जो छोटे वाला बेटा को देता है उसका डबल देता है, यानी कि वाइफ को सिक्स यूनिट दे दिया। अब देखिए अब चूंकि देखिए चार प्लस तीन कितना है, सात आपका आधा है, तो रिमेनिंग आधा में से तो वाइफ और ब्रदर को देगा ना। तो देखिए सात, तो देखिए यहाँ टोटल आधा कितना, यहाँ टोटल मिलाकर के कितना होना चाहिए सेवन, ये दोनों को मिलाकर के सेवन है ना, आधा इनको दे दिया तो आधा तो में से इनको दोनों को देगा, तो अगर वाइफ को छः यूनिट देता है तो ब्रदर को कितना देगा आपका एक यूनिट, यही होगा ना।
यही होगा इनका ratio. आप देखिए ब्रदर को जो जो संपत्ति दे रहा है उसका वैल्यू आपका कितना है, अब देखिए तो टोटल आपका कितना हो गया आपका फोर्टीन यूनिट, है ना। अब देखिए जो ब्रदर को संपत्ति दे रहा है यानी कि वन यूनिट का वैल्यू आपका कितना है आपका अठारह हज़ार रुपया दे रहा है ब्रदर को वो, ठीक है। तो टोटल संपत्ति इसका कितना था, तो टोटल संपत्ति कितना हो गया आपका इसका फोर्टीन यूनिट, यानी कि फोर्टीन में हम लोग अगर अठारह से मल्टी अठारह हज़ार से मल्टीप्लाई कर दें यही आपका आंसर होगा। तो देखिए अठारह अठारह सौ अठारह चौके बहत्तर, एक सौ अस्सी प्लस बहत्तर दो सौ बावन, दो सौ बावन पे तीन जीरो आपका ये राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स इस टाइप के सवाल को हम लोग बहुत आसानी से इस तरीका से हम लोग सोच लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए आज का छठा सवाल ये कह रहा है कि यदि three is to two is to five के अनुपात में तीन संख्याएं ऐसी कि उनके वर्गों का योग अठारह सौ बासठ है तो बीच वाली संख्या बताइए। देखिए ये तो बड़ा सिंपल सा सवाल है, ये क्या कर रहा है three is to two is to five के ratio में है ना, यानी कितना आ जाएगा आपका संख्या थ्री एक्स और मान लिया जूम कर लेते हैं टू एक्स और फाइव एक्स, ठीक है। अब इनका बोल रहा है कि इनके वर्गों का योग अठारह सौ बासठ है तो बीच वाली संख्या यानी कि हम लोग से टू एक्स का वैल्यू पूछा जा रहा है, वर्गों का योग बोल रहा है यानी कितना आ जाएगा आपका ये इनका वर्ग हो जाएगा थ्री एक्स का स्क्वायर कितना हो जाएगा आपका थ्री एक्स का होल स्क्वायर नाइन एक्स स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा आपका टू एक्स का whole square four x square plus five x का होल स्क्वायर, फाइव एक्स का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर। इसका वैल्यू आपका कितना दिया आपका अठारह सौ बासठ दिया। देखिए नौ चार तेरह प्लस पच्चीस कितना हो जाएगा आपका अड़तीस, यानी कितना हो जाएगा thirty eight x square equal to अठारह सौ बासठ, है ना। इसको हम लोग थोड़ा कैंसिल करते हैं, कितना हो जाएगा दो उन्नीस दूना अड़तीस हो रहा है, ये कितना हो जाएगा नौ तीन एक, है ना, कितना हो जाएगा उन्नीस सौ छिहत्तर, फिर कितना हो जाएगा आपका छिहत्तर हो जाएगा तो कितना हो जाएगा वन सेवन, तो वन सेवन उन्नीस नमा इकहत्तर, यानी कि अब देखिए एक्स स्क्वायर का वैल्यू कितना आ जाएगा यहाँ से, यहाँ से अगर हम लोग फ्रेंड्स देखेंगे तो एक्स स्क्वायर का वैल्यू आपका कितना हो जाएगा आपका फोर्टी नाइन, यानी कि एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा अंडर रूट फोर्टी नाइन, यानी कि एक्स का वैल्यू आपका हो गया सेवन। तो आपसे बीच वाली संख्या पूछा जा रहा है, तो बीच वाली संख्या कितना है आपका टू एक्स, टू एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका फोर्टीन हो जाएगा ना, एक्स अगर सेवन है तो टू एक्स का वैल्यू आपका फोर्टीन, तो आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आइए आज का सातवां क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। यहाँ पे ये कह रहा है कि एक चुनाव में प्रत्येक मतदाता को दो उम्मीदवारों को मत देना है, आधे मतदाता एक को मत देते थे तो दूसरा मत वो बी सी डी को three is to two is to one के अनुपात में देते हैं, बाकी मतदाता में से आधे मतदाता बी को मत देते हैं और अपना दूसरा मत वो टू इज टू वन के अनुपात में सी और डी को देते हैं, बाकी बचे मतदाता में से आधे सी और डी को समान रूप से मत देते हैं, तो बकाया आठ सौ चालीस मतदाता अपना मत नहीं देते हैं। तो ज्ञात कीजिए कि प्रत्येक उम्मीदवार को कितने मत प्राप्त हुए।
देखिए कैंडिडेट यहाँ पे कितने हैं, चार हैं। कैंडिडेट कितने, चार हैं, ए बी सी डी, चार कैंडिडेट हैं। इसमें से बोल रहा है ना कि टोटल जो वोटर है उसका आधा वोटर है वो कितना देता है, सिर्फ और सिर्फ एक को मतदान करता है ना। अब देखिए एक को मतदान करता है तो हम लोग में देखिए अभी जो बाकी जो बोला है कि दूसरा वोट अपना है, एक देखिए एक वोटर कितना वोट दे रहा है, दो वोट दे रहा है, तो पहला वोट है जो कि वो दे देता है एक को, लेकिन जो दूसरा वोट है उसको इस तरीके से ratio में देता है कि three is to two is to one के ratio में, three is to two is to one के ratio में। तो हम लोग ऐसा मानते हैं कि जो छः वोट है वो ए को मिल जाता है ना। अब देखिए टोटल अब कितना है, एक मतदाता तो कितने, कितना देना है वोट, आधा वोटर है, टोटल को टोटल आधा किसको दे दिया, सिक्स दे दिया ए को। अब जो सिक्स है वो बी सी डी में कितना है, equally three is to two is to one के में डिवाइड है, इसको हम लोग बोलते हैं थ्री वोट दिया बी को, सी को टू वन। अब देखिए आधा मतदाता तो दे दिया, अब देखिए आधा कितना बचा, रिमेनिंग कितना बचा आपके पास, सिक्स है ना। और फिर देखिए बाकी मतदाताओं में से आधे मतदाता बी को मत देते हैं। देखिए सिक्स था, अब बचा तीन, देखिए अगेन कितना हो जाएगा, सिक्स का आधा कितना हो जाएगा, तीन दे दिया आपको बी को, है ना। अब बाकी सी डी में कितना वो दूसरा बोर्ड दे रहा है, टू इज टू वन के ratio में, तो आपको इस तरीके से दे दिया, ठीक है। अगेन आपको बोल रहा है कि जो रिमेनिंग बचे तीन, तीन का आधा कितना हो जाता है, तो वन पॉइंट फाइव मतदाता दे दिया आपको सी को और वन पॉइंट फाइव दे दिया आपको डी को, है ना। तो आपका रिमेनिंग कितना बचा, रिमेनिंग का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका, रिमेनिंग वन पॉइंट फाइव है ना। ये आपको वोट नहीं कर रहे हैं। इस तरीके से हम लोग इसको सोच सकते हैं जब हमको कुछ पता नहीं है, एग्जाम में आपको नया सवाल आए तो। तो वन पॉइंट फाइव का वैल्यू आपका कितना है आपका, आठ सौ चालीस के बराबर, ठीक है ना। यानी कि वन यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका, आठ सौ चालीस बटा में वन पॉइंट फाइव, तो कितना हो जाएगा, अट्ठाईस दूनी छप्पन, अट्ठाईस तिया चौरासी, कितना हो जाएगा फाइव हंड्रेड सिक्सटी। देखिए अब यहाँ से देखिए ए को टोटल कितना वोट मिल रहा है, सिक्स, बी को जो ratio होगा कितना हो जाएगा सिक्स का, सी का ratio हो जाएगा वो कितना हो जाएगा फाइव पॉइंट फाइव का, और डी का ratio हो जाएगा वो कितना हो जाएगा one two three point five का, ठीक है ना। तो ये कितना हो जाएगा six is to six is to five point five is to three point five. अगर इसको हम लोग लिख सकते हैं, देखिए तो एक तरीका तो ये हो गया कि आपको इस तरीका से सोच सकते हैं कि मतदाता वन पॉइंट फाइव तो आपका नहीं हो सकता है ना। तो अगर इसको हम लोग चाहें तो इसका मल्टीपल में हम लोग इसको इस तरीका से लिख सकते हैं, ए है, बी है, सी है, डी है। तो सोचिए कि इसका डबल कर देते हैं तो कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, छः चार दो। देखिए ये कितना हो जाएगा आपका, छः हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, चार और दो, ठीक है। ये कितना हो जाएगा, थ्री थ्री, है ना। तो रिमेनिंग कितना बच जाएगा आपका, थ्री यूनिट। तो उसी हिसाब से हम लोग देखेंगे तो रिमेनिंग कितना हो जाएगा यहाँ पे, थ्री, है ना। थ्री यूनिट का वैल्यू कितना है आपका, एक ही बात है, आठ सौ चालीस। तो देखिए अगर आपका मैथमेटिक्स है तो आपको यहाँ से भी आप निकल सकते हैं ना, क्योंकि हम लोग तो अज्यूम कर रहे हैं, तो वन पॉइंट फाइव का वैल्यू क्या होगा, तो हम लोग इस तरीके से भी इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। देखिए तो A is to B is to C is to D का ratio कितना हो जाएगा, six is to six is to five point five is to three point five. अब देखिए कहाँ कहाँ पे आपका दोनों सेम है, तो देखिए यहाँ पे ए, ए और बी का देखिए ये दोनों सेम है, तो आपका यहीं पर से आंसर हो जाएगा ना, आगे आपको हम लोग को लिखने का जरूरत भी नहीं है। लेकिन अगर दोनों में अगर यहाँ पे सेम रहता तो उसको हम लोग इस तरीका से चलते। तो देखो वन यूनिट का वैल्यू होगा फाइव हंड्रेड सिक्सटी, तो सिक्स यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका थ्री थ्री सिक्स जीरो। अब फाइव पॉइंट फाइव यूनिट का five hundred sixty into eleven by two, five hundred sixty into eleven by two आप करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो सौ अस्सी गुना ग्यारह, है ना, दो सौ अस्सी गुना ग्यारह तो तीन सौ अस्सी। सिमिलरली थ्री पॉइंट फाइव यूनिट का वैल्यू आपका ये आ जाएगा। तो इस टाइप के सवाल को फ्रेंड हम लोग ऐसे सोचते हैं बहुत आसानी से। तो फ्रेंड देखिए आज का आठ-, आठवां क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक ऑटो रिक्शा चालक अपने साथ तीन सवारी लेकर जाता है तो उसे बीस ट्वेंटी परसेंट का लाभ होता है, है ना। उस समय जब पेट्रोल का कीमत क्या होता है आपका, रुपया तीस प्रति लीटर के हिसाब से पेट्रोल था, तो वो तीन सवारी बैठाता है तो उसे ट्वेंटी परसेंट का लाभ होता है। अब ये बोला जा रहा है कि अब है जो कि पेट्रोल का दाम आपका बढ़ गया फोर्टी परसेंट से, तो वह किराया सोलह पूर्णांक दो बटे तीन प्रतिशत बढ़ा देता है और साथ में वह तीन सवारी की जगह पे पांच सवारी ले जाता है, तो इसका लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसको हम लोग कैसे सोचेंगे, है ना। देखिए पहले तो यह है कि पेट्रोल का कीमत तीस रुपया है, तो वो तीन सवारी को ले जाता है तो कितना कमाता है आपका, ट्वेंटी परसेंट का लाभ। तो देखिए अगर सोचिए कि वन लीटर पेट्रोल से वन लीटर पेट्रोल खर्चा करके वो तीन सवारी को ले जाता है। देखिए एक बार जब परसेंटेज में हो जाता है ना डेटा, तो अपने अपने मन से आप कोई भी डाटा ले सकते हैं। तो देखिए एक लीटर पेट्रोल का प्राइस वो कितना है आपका, थर्टी रुपीज़ है ना। तो इससे क्या बोल रहा है इसको कि ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, यानी कि ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, तो थर्टी का ट्वेंटी परसेंट कितना हो जाएगा आपका, प्लस ट्वेंटी परसेंट है ना, यानी कि तीस का ट्वेंटी परसेंट कितना हो जाएगा, सिक्स, यानी कि थर्टी सिक्स रुपया ये ले रहा है। थर्टी सिक्स रुपया ले रहा है टोटल कितना से, तीन सवारी से, ठीक है ना। तीन सवारी से थर्टी टू सिक्स ले रहा है, यानी कि एक सवारी से कितना ले रहा है ये, बारह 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 करके ले रहा है, ठीक है, बारह रुपया बारह रुपया बारह रुपया करके ले रहा है। तो इसको आपको ट्वेंटी परसेंट का लाभ होता है। अब ये बोला जा रहा है आप कि पेट्रोल का दाम है जो कि फोर्टी परसेंट से इंक्रीज हो गया, ठीक है ना। पेट्रोल का दाम आपका अब फोर्टी परसेंट से इंक्रीज हो गया, यानी कि तीस का फोर्टी परसेंट कितना हो जाएगा आपका, बारह रुपया हो जाएगा, यानी कि पेट्रोल का नया दाम कितना हो जाएगा, फोर्टी टू रुपीज़ है ना, न्यू रेट ऑफ पेट्रोल। देखिए तो यहाँ से अब क्या प्रक्रिया हो रहा है इसको आप देखिए, तो और वह किराया सोलह पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट बढ़ाता है। देखिए सोलह पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट का मतलब क्या होता है, एक बटा छः से बढ़ा देता है, है ना, यानी कि किराया वह एक बटा छः से बढ़ा देता है, किराया एक बटा छः से बढ़ा देता है, तब किराया कितना हो जाएगा, एक बटा छः से इंक्रीज कर रहा है ना, किराया को एक बटा छः से इंक्रीज कर रहा है, यानी कि किराया कितना हो रहा है आपका ट्वेल्व गुना एक बटा सिक्स यानी कि सेवन बाई सिक्स, ट्वेल्व गुना सेवन बाई सिक्स, यानी कितना हो रहा है आपका किराया आपका फोर्टीन रुपीज़। अब बैठा रहा है पैसेंजर कितना, वो एक दो तीन चार और पाँच पैसेंजर बढ़ा था इसको हम लोग, ठीक है ना, पाँच पैसेंजर बैठा रहा है। और प्रत्येक का किराया कितना है आपका चौदह रुपये, है ना, इसी से इंक्रीज हो रहा है ना। तो देखिए यानी कि आप पैसेंजर से ये कितना वसूल रहा है बंदा, सत्तर रुपया वसूल रहा है, है ना, क्योंकि अब ये कितना पैसेंजर बैठा रहा है, पाँच पैसेंजर बैठा रहा है, एक पैसेंजर से वो चौदह रुपया कमा रहा है, तो पाँच पैसेंजर से कितना कमा रहा है ये सेवेंटी रुपीज़ कमा रहा है। लेकिन देखिए अब इसको पेट्रोल का कॉस्ट कितना आ रहा है आपको, बयालीस रुपया का आ रहा है, है ना। अली अब ये बयालीस रुपया खर्चा कर रहा है तो कमा रहा है कितना, ये सेवेंटी रुपया कमा रहा है, तब इसका प्रॉफिट परसेंट पूछ रहा है। देखिए बयालीस रुपया खर्चा कर रहा है तो सेवेंटी रुपया कमा रहा है, यानी कि टोटल प्रॉफिट कितना हो रहा है आपको इनको ट्वेंटी एट रुपीज़ का, है ना। ये खर्चा कितना कर रहा है ये बयालीस रुपया, यानी कि प्रॉफिट परसेंट बोलेगा तो क्या हो जाएगा आपका ट्वेंटी एट, खर्चा किया ये बयालीस गुना सौ, यानी कि चौदह दूनी अट्ठाईस, चौथिया बयालीस, यानी कि दो सौ बाई तीन, यानी कितना हो जाएगा आपका सिक्सटी सिक्स पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट का इसको प्रॉफिट होगा। तो इस टाइप का सवाल आएगा फ्रेंड, तो हम लोग बहुत आसानी से सोच लेंगे। जहाँ भी परसेंटेज का होगा सवाल आएगा, परसेंटेज में पूछेगा तो संख्या अपने मन से आप कुछ भी अज्यूम कर सकते हैं, जिससे कि आपका रिजल्ट काफ़ी आसान हो जाए। तो हम लोग इस तरीके से सोचे कि एक लीटर पेट्रोल में हम लोग सोचते हैं कि ये वो अब ये ट्वेंटी परसेंट कमा रहा है, इसका मतलब कितना हो रहा है वो छत्तीस रुपया हो रहा है ना, तीस रुपया का ट्वेंटी परसेंट कितना हो रहा है इंक्रीज हुआ तो छत्तीस रुपया, छत्तीस रुपया हो रहा है, तीन पैसेंजर बैठा रहे हैं, इनके प्रत्येक पैसेंजर से वो बारह बारह रुपया ले रहा है, ठीक है, बारह बारह रुपया ले। अब ये बोल रहा है कि प्रत्येक पैसेंजर का वो रेंट है जो कि बढ़ा देता है सोलह पूर्णांक दो बटे तीन परसेंट, यानी कि एक बटे छः से बढ़ा देता है, यानी कि अब नया रेट कितना हो जाएगा चौदह चौदह रुपये। अब बैठा रहा है कितना पाँच पैसेंजर, यानी कि अब कमा रहा है सत्तर रुपया, खर्चा कितना कर रहा है पेट्रोल का दाम अगर बढ़ा तो ये खर्चा कितना हो रहा है आपका फोर्टी परसेंट इंक्रीज हुआ ना, तो खर्चा हो रहा है आपका बयालीस रुपया, कमा रहा है सत्तर। तो इस तरीके से हम लोग देखेंगे तो आपका राइट आंसर ये हो जाए। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे ये कह रहा है कि एक फैक्ट्री में कुशल अकुशल और क्लर्कों की संख्या का अनुपात कितना है, आठ अनुपात पाँच अनुपात एक है। एक फैक्ट्री है वहाँ पे स्किल्ड लेबर या स्किल्ड वर्कर, अनस्किल्ड वर्कर और क्लर्क का ratio का अनुपात कितना है आपका eight is to five is to one. देखिए तो क्या हो गया आपका स्किल्ड हो गया, ये क्या हो गया आपका? अनस्किल्ड हो गया। तीसरा क्या हो गया आपका? क्लर्क, है ना। इनका ratio आपका कितना है? कुशल, अकुशल और क्लर्क, यानी कि eight is to five is to one का इनका ratio है, ठीक है। और उनकी मजदूरी का अनुपात है ना, यानी कि वेजेज का जो ratio है वो कितना है? फाइव इज टू। अब वेजेज का ratio देखिए इनका, वेजेज का जो ratio है इनका स्किल्ड, अनस्किल्ड और आपका क्लर्क का वो कितना है आपका? Five is to two is to three का, ठीक है ना। यहाँ पे बोला कि जब ट्वेंटी अकुशल का, कामगारों को लगाया जाता है तब कुल दैनिक मजदूरी रुपया इकतीस सौ अस्सी है, तो प्रत्येक वर्ग के कामगारों की दैनिक मजदूरी क्या होगी? देखिए अब ये बोला जा रहा है कि अगर हम लोग ट्वेंटी अनस्किल्ड है ना, अनस्किल्ड को लगाते हैं तो जो टोटल जो हमारा वेतन मिलता है वो क्या होता है? ये तो हो गया आपका नंबर्स का ratio है ना, नंबर्स का ratio हो रहा है। अब देखिए इनका संख्या ये बोल रहा है कि कितना है आपका? ट्वेंटी है, है ना। इनका संख्या आपका कितना है आपका? ट्वेंटी है। संख्या ट्वेंटी यानी कि मतलब कितना गुना पे बैठा हुआ है ये? चार गुना, तो इनका भी चार गुना हो जाएगा, है ना। तो कितना हो जाएगा आपका? Thirty two is to twenty. अब देखिए इनका संख्या कितना हो जाएगा चार गुना पे, तो कितना हो जाएगा आपका? एक का चार गुना कितना हो जाएगा आपका? चार। तो ये हो गया इनका संख्याओं का अनुपात। अब देखिए तो नंबर्स का अनुपात है आपका ये हो गया एक्चुअल में। अब देखिए नंबर्स इंटू वेजेस तो कितना हो जाएगा? बत्तीस गुना पाँच एक सौ साठ इज टू चालीस इज टू बारह। अब देखिए टोटल का वैल्यू आपका कितना के बराबर है आपका? इकतीस सौ अस्सी, यानी कि कितना हो जाएगा? एक सौ साठ प्लस चालीस दो सौ प्लस बारह, यानी कि दो सौ बारह यूनिट का वैल्यू आपका कितना है? इकतीस सौ अस्सी, है ना। तो देखिए दो सौ बारह गुना अगर पंद्रह करेंगे तो ये सीधा सीधा कैंसिल हो जाएगा, या फिर इसको स्टेप बाय स्टेप चलिए कैंसिल कीजिए, तो इसको दो सौ बारह गुना पंद्रह कर देंगे तो कितना हो जाएगा आपका? इकतीस सौ अस्सी, यानी कि वन यूनिट का वैल्यू आपका कितना हो गया? फिफ्टीन रुपीज़, है ना। तो आपसे पूछा जा रहा है प्रत्येक टाइप के जो कामगार हैं उनके दैनिक मजदूरी का अनुपात, तो एक सौ साठ गुना पंद्रह कितना हो जाएगा? एक सौ साठ गुना पंद्रह कितना हो जाएगा आपका? वन यूनिट कितना होगा? पंद्रह, तो एक सौ साठ गुना पंद्रह कितना हो जाएगा आपका? चौबीस सौ। चालीस गुना पंद्रह कितना हो जाएगा आपका? छः सौ। अब बारह गुना पंद्रह कितना हो जाएगा आपका? एक सौ अस्सी। तो छः सौ ये हो जाएगा। इसका बारह गुना पंद्रह कितना हो जाएगा आपका, एक सौ अस्सी, है ना। तो ये कितना हो जाएगा आपका चौबीस सौ और छः सौ और एक सौ अस्सी। तो इस टाइप से आएगा सवाल फ्रेंड्स, तो हम इसको बहुत आसानी से ऐसे सोच सकते हैं। तो फ्रेंड्स आइए देखिए आपका आज का दसवां सवाल ये करा कि दो रेलवे स्टेशनों के बीच प्रथम, द्वितीय और तृतीय श्रेणी के किराए में क्रमशः जो अनुपात है वो कितना है, आठ अनुपात छः अनुपात तीन का है। लेकिन बाद में क्या कर जाता है कि प्रथम श्रेणी और द्वितीय श्रेणी के किराए को घटा दिया जाता है। प्रथम श्रेणी के किराए को कितना से घटाया जाता है, सिक्सटीन पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट से, और सेकंड श्रेणी के किराए को कितना से घटाया जाता है, twenty two point two two percent से, और थर्ड श्रेणी के किराए में कोई छेड़छाड़ नहीं किया जाता है। अब यह होता है कि एक वर्ष में प्रथम, द्वितीय तथा तृतीय श्रेणी में के, के यात्रियों की संख्या, यानी कि एक वर्ष में total first class, second class और थर्ड क्लास में जो भी नंबर ऑफ पैसेंजर्स ट्रैवल कर रहे हैं उनका ratio आपका क्या है, one by three is to one by five is to one by four का। तो देखो पैसेंजर का ratio आपका कितना है आपका one by three, one by three is to one by five is to one by four का। देखिए ये कितना है, पैसेंजर का ratio है ना, पैसेंजर का ratio कितना है आपका one by three is to one by five is to one by four. तो इसको अगर हम लोग इस तरीके से देखेंगे तो कैसे लिखेंगे इसको, पाँच चौके बीस is to twelve is to fifteen, है ना। इस टाइप से हम लोग आपको बहुत बार बता चुके हैं कि इस टाइप का ratio अगर क्या करते हैं हम लोग तीनों का एलसीएम ले लेते हैं, एलसीएम को क्या करते हैं ऊपर में मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो बाकी आपको करते हैं तो आपको ये ऑटोमेटिक आ जाता है। तो इस तरीके से आपका नंबर ऑफ पैसेंजर का ratio आपका हो गया। ये क्लास वन, क्लास टू और क्लास थ्री में जो पैसेंजर चलता है उसका नंबर ऑफ पैसेंजर का ratio कितना हो जाएगा, twelve twenty is to twelve is to fifteen, इस तरीके से हो गया। अब देखिए फेयर्स है ना, तो देखिए ये आपका पहला था क्या, first class, second class, third class, ये है, ये दिया हुआ था ना। तो यहाँ पे ये बोल रहा था कि एक स्टेशन पर कुल चौरानवे हजार नौ सौ पाँच रुपये का टिकट बिकता है, तो तृतीय श्रेणी से कमाया कितना किराया हम लोग प्राप्त कर रहे हैं, तृतीय श्रेणी से हम लोग कितना किराया प्राप्त कर रहे हैं। देखिए इनिशियल फेयर इनका कितना है, अब बस इस टाइप का सवाल हम लोग पिछले बार भी किए थे, eight is to six is to three के ratio में। अब ये क्या बोला रहा है कि सिक्सटीन पूर्णांक टू बाई थ्री परसेंट से कम, सिक्सटीन पूर्णांक टू बाई थ्री परसेंट का मतलब क्या होता है आपका वन बाई सिक्स से कम, वन बाई सिक्स से कम हो रहा है, इसका मतलब क्या हो रहा है ये फाइव बाई सिक्स हो रहा है। दूसरा बोल रहा है कितना आपका twenty two point two two percent से कम, इसका मतलब क्या हो रहा है ये twenty two point two two percent से कम। Eleven point one one percent कितना आता है आपका वन बाई नाइन, यानी कि कितना हो गया आपका ये टू बाई नाइन से कम, यानी कि ये हो गया सेवन बाई नाइन, है ना। तो देखिए फाइनल फेयर आपका क्या हो जाएगा, Eight into five by six हो जाएगा ये, ये कितना हो जाएगा आपका six into seven by nine हो जाएगा। ये तो आपका थे, इसमें तो कोई चेंज नहीं हुआ। इसको अगर हम लोग सॉल्व करें, दो चौके आठ, दो तिया छः, तीन दूना छः, तीन तिया नौ, कितना हो जाएगा आपका twenty by three is to fourteen by three is to three, है ना। इस टाइप का आपका फाइनल फेयर का आपका ratio आ गया, यानी कि हम लोग को फाइनल फेयर का ratio होगा, इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, twenty is to fourteen is to nine का ratio, है ना, twenty is to fourteen is to nine का ratio, है ना। इसको हम लोग थोड़ा यहाँ पे लिखते हैं, twenty is to fourteen is to nine का ratio आपका क्या हो गया फाइनल फेयर का। अब देखिए नंबर्स ऑफ पैसेंजर कितना है, नंबर्स ऑफ पैसेंजर का ratio आपका क्या है आपका twenty is to twelve is to fifteen, है ना। यानी कि टोटल फेयर आपका कितना जनरेट हो रहा है यहाँ से, total fare number of passenger into fare per passenger को तो वो तो टोटल फेयर बोलेंगे ना, तो कितना हो जाएगा आपका चार सौ इस टू चौदह गुना कितना one sixty eight one thirty five. देखिए चार सौ plus one hundred thirty five plus one hundred sixty five कितना हो गया थ्री हंड्रेड थ्री प्लस चार सौ यानी कि सात सौ तीन, ठीक है। तो सात सौ तीन यूनिट का वैल्यू आपका कितना है आपका चौरानवे नौ सौ पाँच। इसको अगर हम लोग कैंसिल करेंगे तो वन कितना हो जाएगा सात सौ तीन, सात सौ तीन हो जाएगा तो कितना आपका बचेगा दो सौ छियालीस, दो सौ छियालीस, दो सौ छियालीस बचा और फिर दो सौ छियालीस पे जीरो, तो कितना हो गया सात इक्कीस सौ, इक्कीस सौ नौ, है ना। एक तीन थ्री तीन पाँच एक पाँच यानी कि सात पच्चीस पैंतीस, यानी कितना हो जाएगा आपका वन हंड्रेड थर्टी फाइव, ठीक है ना। यानी कि वन यूनिट का वैल्यू कितना आ जाएगा आपका वन हंड्रेड थर्टी फाइव। अब देखिए थर्ड श्रेणी से टोटल कितना फेयर हम लोग को मिल रहा है वन हंड्रेड थर्टी फाइव यूनिट। तो one hundred thirty five into one hundred thirty five के लिए होगा तो क्या हो जाएगा one hundred thirty five into one hundred thirty five करेंगे, one hundred thirty five into one hundred thirty five करेंगे, one hundred thirty five into one hundred thirty five करेंगे आप, तो इसका क्या रिजल्ट आता है चौदह गुना तेरह, चौदह गुना तेरह कितना हो जाएगा, one eighty two twenty five, यानी कि one thirty five into one thirty two five करेंगे तो इसका हो जाएगा one eight two two five. इसको हम लोग कैलकुलेशन वाले पार्ट में आपको बहुत अच्छे से बताए हैं कि कैसे भी स्क्वायर किसी भी नंबर का हम लोग बहुत आसानी से निकालते हैं, वहाँ पे आप लोग जा करके देख सकते हैं। अन-, अन्यथा ये तो बड़ा सिंपल सा था, इसको क्या करेंगे तेरह गुना चौदह, अब बाद में पच्चीस लिखने, तेरह गुना चौदह कितना हो जाएगा एक सौ बेरासी, चौदह दाम के एक सौ चालीस, चौदह तिया बयालीस, एक सौ बेरासी पच्चीस। तो फ्रेंड्स देखिए आज का ग्यारहवां सवाल ये कह रहा है कि मिट्ठू भाई हैं कोई जो कि रुपया पंद्रह के भाव से रसगुल्ला बेचते हैं, ठीक है ना, और रसगुल्ला बनाने के लिए इनको क्या खर्चा होता है, रसगुल्ला में इनको आटा और चीनी लगता है, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे ये कह रहा है आपका ग्यारहवां सवाल कि कोई मिट्ठू भाई हैं वो रुपया पंद्रह किलो के भाव से रसगुल्ला बेचते हैं। रसगुल्ला बनाने में उनको इंग्रेडिएंट का क्या जरूरत पड़ता है, आटा और चीनी का। आटा और चीनी का अनुपात इनका कितना है, फाइव इज टू थ्री का, तथा चीनी तथा आटे का भाव का अनुपात इनका है थ्री इज टू सेवन प्रति किलोग्राम है। तो इस प्रकार से इनको छियासठ पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट का लाभ होता है। तो चीनी का क्रय मूल्य पूछा जाए। देखिए इनको क्या हो रहा है एक्चुअली छियासठ पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट का लाभ हो रहा है ना। छियासठ पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट को लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, छियासठ पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट को लिखेंगे तो हम लोग क्या लिखेंगे, हम लोग दो बटा तीन, है ना, दो बटा तीन का क्या हो रहा है इनको प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है, दो बटा तीन का इनको प्रॉफिट हो रहा है। तो देखिए अगर सोचिए दो बटा तीन का प्रॉफिट हो रहा है तो अगर हम लोग ऐसे सोच सकते हैं कि अगर इनका सीपी है तो यहाँ से हम लोग देखें तो सीपी अगर तीन है, कॉस्ट प्राइस तीन है, तो प्रॉफिट कितना है इनका, प्रॉफिट दो है, है ना। तो इनका एसपी कितना हो जाएगा आपका, तो इनका अगर एसपी बाई सीपी देखेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन प्लस दो यानी कि पाँच बाई तीन, है ना। अब इनको देखिए क्या कर रहे हैं, ये पंद्रह रुपये किलो बेच रहे हैं, यानी कि एसपी का वैल्यू इनका कितना है अभी, पाँच कितना के इक्विवेलेंट है इनका, पंद्रह के, है ना। तो थ्री कितना के इक्विवेलेंट हो जाएगा, पाँच गुना तीन पंद्रह होता है, तो थ्री गुना तीन, यानी कि इनका सीपी कितना हो गया आपका नौ रुपया। इसको हम लोग ऐसे सोच सकते हैं ना। या फिर दूसरा तरीका क्या है, इनको छियासठ पूर्णांक दो बटे तीन परसेंट प्रॉफिट पे इनको बेचा जा रहा है पंद्रह रुपया में, यानी कि कितना हो जाएगा आपका, पाँच बटे तीन का वैल्यू आपका कितना है आपका, पाँच बटे तीन का वैल्यू क्या है आपका पंद्रह रुपया, पाँच बटे तीन यूनिट का वैल्यू आपका कितना है यहाँ पे पंद्रह, तो वन यूनिट का वैल्यू पंद्रह गुना तीन बाई पाँच, यानी कि पाँच दिया पाँच है, पाँच दिया पंद्रह, यानी कि कितना आ गया नौ। तो इनका सीपी कितना हो गया आपका नौ रुपया, यानी कि रसगुल्ला, रसगुल्ला का कॉस्ट प्राइस कितना है इनका नौ रुपीज पर के जी, यानी कि सीपी कितना आ रहा है आपका कॉस्ट प्राइस कॉस्ट प्राइस ऑफ इनको मिट्टू बाई सेल्स रसगुल्ला है, कॉस्ट प्राइस रसगुल्ला का कितना हो गया इनका, नाइन रुपीज़ पर के जी। अब देखिए इनको रसगुल्ला बनाने में क्या क्या चीज़ का जरूरत पड़ता है, इंग्रेडिएंट का, एक तो हो गया फ्लोर और शुगर, है ना। तो इनका हो गया आपका क्वांटिटी, क्वांटिटी हम लोग केजी बोलते हैं, ठीक है, के किलोग्राम में, और प्राइस पर केजी, ठीक है, ये हो गया क्वांटिटी इन केजी। तो क्वांटिटी इन केजी में हम लोग अज्यूम कर लेते हैं कि फाइव इंटू थ्री है, तो पाँच किलो हम लोग फ्लोर खर्चा करते हैं, तो तीन केजी हमारा क्या है, शुगर का खर्चा होता है। आगे देखिए चीनी व आटे का भाव का अनुपात, यानी कि सोचिए चीनी और आटे का भाव का अनुपात कितना है, सात अनुपात तीन, यानी कि आटा और चीनी का भाव कितना है आपका, थ्री इज टू सेवन का, ठीक है ना। तो यहाँ से हम लोग क्या कंक्लूड कर पाएंगे, तो इनका टोटल कॉस्ट प्राइस कितना आ रहा है, है ना। आठ के जी के लिए टोटल कॉस्ट प्राइस इनका कितना आ रहा है, तो आठ के जी के लिए टोटल कॉस्ट प्राइस कितना आ जाएगा, फ्लोर के लिए कितना जाएगा आपका फिफ्टीन यूनिट आएगा, और चीनी के लिए कितना जाएगा आपका twenty one unit. Twenty one unit देखिए, ट्वेंटी वन कितना हो जाएगा आपका टोटल कितना आ रहा है, पाँच तीन आठ के जी, है ना। तो आठ के जी का टोटल वैल्यू कितना हो जाएगा, आठ के जी का टोटल वैल्यू कितना हो जाएगा, एक के जी का नौ रुपया है, तो आठ के जी के लिए कितना हो जाएगा आपका, नाइन गुना एट, है ना, यानी कि सेवेंटी टू रुपीज हो जाएगा, यही होगा ना। आठ के जी के लिए टोटल कितना हो जाएगा, सेवेंटी टू रुपीज। अब देखिए अब प्राइस किस ratio में है आपका, थर्टी, पंद्रह प्लस ट्वेंटी वन कितना हो गया, थर्टी सिक्स यूनिट, है ना। तो थर्टी सिक्स यूनिट का वैल्यू आपका कितना है, सेवेंटी टू, है ना, यानी कि वन यूनिट का वैल्यू आपका कितना हो जाएगा आपका टू, ठीक है। वन यूनिट का वैल्यू आपका टू रुपीज हो गया, यानी कि प्राइस कितना है आपका सेवन यूनिट के बराबर है ना। तो सेवन यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका, सेवन यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका, सेवन यूनिट का वैल्यू हो जाएगा आपका सेवन इंटू टू, यानी कितना हो जाएगा आपका फोर्टीन रुपीज़ पर के जी। ये हमारा हो जाएगा आपका चीनी का प्राइस, है ना। इस तरीके से हम लोग इसको सोच सकते हैं। अगर हमसे पूछा जाता कि आटा का प्राइस कितना है, तो टू इंटू थ्री यानी कि सिक्स रुपीज़ पर के जी हो जाता है। आटा का प्राइस कितना होता है, two into three six rupees पर के जी। लेकिन यहाँ पर चीनी का पूछ रहा था, टू इंटू सेवन कितना हो जाएगा, फोर्टीन रुपीज़ पर के जी। तो हमारा ये राइट आंसर चीनी का क्रय मूल्य कितना होगा आपका, फोर्टीन रुपीज़ पर के जी। तो इस टाइप के सवाल को फ्रेंड्स बिल्कुल हम लोग इस तरीका से बहुत आराम से सोचते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, बारहवां क्वेश्चन वहाँ पे ये कह रहा है कि रुपया फाइव नाइन टू जीरो को आठ आदमी दस महिला और बारह बच्चों के बीच में बांटना, प्रत्येक आदमी को प्रत्येक महिला से ट्वेंटी फाइव परसेंट अधिक मिले। ट्वेंटी फाइव परसेंट अधिक मिला है ना, ट्वेंटी फाइव परसेंट अधिक मिले, इसका मतलब क्या हुआ, ट्वेंटी फाइव परसेंट का मतलब क्या होता है आपका वन बाई फोर अधिक मिले। वन बाई फोर इसका मतलब कितना होगा आपका, फाइव बाई चार। तो ये सोचिए, बोल रहा है प्रत्येक आदमी को महिला से ट्वेंटी फाइव परसेंट, अगर महिला को मिलता है, वोमेन को मिलता है चार, है ना, तो मेन को कितना मिलेगा, पाँच। ये ratio हो गया। और दूसरा अगेन कह रहा है ट्वेंटी फाइव परसेंट इंक्रीज किसके लिए, यानी कि वन बाई फोर से किसके लिए इंक्रीज कर रहा है, महिला को, यानी कि लेडीज को अगर फाइव मिलता है तो बच्चे को चार, या सोचते हैं कि बच्चे को चार तो लेडीज को फाइव। तो यहाँ से हम लोग ये कैसे कर सकते हैं ना, मेन, मेन, वोमेन और क्या हो गया आपका, चिल्ड्रेन, ठीक है, मेन, वोमेन और चिल्ड्रेन हो गया, ठीक है। तो देखिए नंबर्स इनका क्या है, अरे देखिए पहले एक तरीका तो और है, हम लोग इनको ratio में पहले कन्वर्ट करते हैं ना, तो मेन, वोमेन और चिल्ड्रेन का रे-, ratio किस अनुपात में हो गई है, कितना, मेन को अगर फाइव मिलता है वोमेन को फोर, अगर देखिए वोमेन को फाइव मिलता है तो चिल्ड्रेन को फोर, तो इनका ratio कितना हो जाएगा, यही करते थे ना, पच्चीस इज टू बीस इज टू सिक्सटीन का ratio होगा, ठीक है। तो इनको हम लोग पच्चीस इज टू बीस इज टू सिक्सटीन के ratio में डिवाइड करेंगे। और देखिए मेन कितना है, आठ है, वोमेन टेन है, बच्चे कितना है, बारह है, है ना। और divided among more each, each women get, अब देखिए अमाउंट रिसीव्ड बाई ईच, इनका ratio कितना है आपका, पच्चीस इज टू बीस इज टू सोलह का, है ना, यानी कि टोटल का ratio कितना आ जाएगा, इसको मल्टीप्लाई कितना होगा, दो सौ इज टू दो सौ इज टू सोलह गुना बारह कितना हो जाएगा, वन नाइन्टी टू। तब देखिए बड़ा सा सिंपल सा सवाल है, टोटल कितना हो गया, दो सौ, दो सौ, चार सौ प्लस एक सौ बानवे कितना हो गया आपका, पाँच सौ बानवे, है ना। टोटल कितना हो गया आपका, five ninety two. Five ninety two unit का वैल्यू कितना है आपका, five nine two zero. Five ninety two unit का वैल्यू आपका कितना है, फाइव नाइन टू जीरो, है ना। इसको हम लोग दो सौ लिख दें तो इनका टोटल कितना हो गया आपका, five ninety two. Five ninety two unit का वैल्यू कितना है आपका, five nine two zero, यानी कि वन यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका टेन रुपीज़। अब ये उनसे आपसे पूछा जा रहा है कि प्रत्येक महिला द्वारा प्राप्त राशि, तो प्रत्येक महिला द्वारा कितना मिल रहा है आपका राशि में, यही प्राप्त हो रहा है ट्वेंटी, तो ट्वेंटी इंटू टेन कितना हो जाएगा, ट्वेंटी इंटू टेन कितना हो जाएगा आपका टू हंड्रेड। तो प्रत्येक महिला को कितना मिलेगा आपका two hundred, twenty into ten, twenty into ten आपका टू हंड्रेड मिलेगा। तो प्रत्येक महिला को फ्रेंड कितना मिलेगा आपको टू हंड्रेड। तो फ्रेंड्स ये आपका आज का बारहवां क्वेश्चन था। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क के लिए, इसको आप लोग बनाइए, आपको लोग पोस्ट कीजिए। फ्रेंड्स उम्मीद है कि आप लोगों को ये सेशन काफ़ी अच्छा लग रहा होगा, काफ़ी हम लोग डीप में पढ़ रहे हैं, बहुत गहराई से पढ़ रहे हैं। फ्रेंड्स और दो तीन लेसन हो जाएगा तो आपका ratio का कोई भी सवाल आएगा, किसी भी एग्जाम का सवाल आएगा ना, तो बहुत आसानी से कर लेंगे, क्योंकि हम लोग यहाँ पे बिल्कुल कॉन्सेप्चुअली पढ़ते हैं और बहुत डीप में चीज़ों को स्टडी करते हैं। और फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे पूरा मैथमेटिक्स को बहुत डीप में आपको पढ़ाएंगे कि कोई भी एग्जाम हो आपको इस तरीके से मैथ पढ़ना है कि आपके अंदर में वो बस जाए। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग चैनल पर नए होंगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर करते रहिए। तो फ्रेंड्स आप लोग को इतना देर तक हमारे साथ बनाने के लिए धन्यवाद। Thank you, take care, bye bye.